हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। आज मैं बैगन की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी की रेसिपी लेकर आई हूँ। इसके लिए मार्केट में ये छोटे वाले बैगन आते हैं ना, इसी बैगन को मैंने धुल करके अच्छे से कपड़े से पोंछ करके ले लिया है और इसको इस तरह से बीच में चीरा लगाएँगे चेक करने के लिए कि इसमें कीड़े वगैरह हैं या नहीं। इस तरह से मैंने चार भाग कर लिए हैं, नीचे से ये जुड़े हुए रहेंगे, ऊपर से चार भाग रहेंगे। इस तरह से हम सारे बैगन को कट कर लेंगे। एक बार आप इस सब्ज़ी को बनाएँगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। आप चाहें तो इस सब्ज़ी को बनाने के लिए बैगन के छिलके को हटा भी सकते हैं और उसके बाद चार भाग कर सकते हैं। इससे सब्ज़ी और भी टेस्टी लगेगी बनाएँगे तो। वैसे तो आप इस ऐसे बनाएँगे तो इसके छिलके आपको बाद में खाते समय हटाने पड़ेंगे। तो मैंने इस तरह से सारे बैगन को कट कर लिया है और इसे हम गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें तेल डाला है और सभी बैगन को इस तेल में डाल करके पका लेंगे। तो हम सभी बैगन को डाल दिए हैं, काट करके इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल दिए हैं और थोड़ा सा हम इसमें मिर्च डाल देंगे और उसके बाद इसको हम ढक कर के पकाएँगे। थोड़ा सा नमक भी डाल दिए हैं बैगन के बराबर, मतलब बैगन के स्वाद के अनुसार मैंने उसमें नमक डाल दिया है और इसको ढक करके हम पकाएँगे जब तक कि बैगन एकदम सॉफ्ट ना हो जाए। तो हम सारे बैगन को इस तरह से ढक करके पका लेंगे। एक बार आप इस तरह से सब्ज़ी बनाएँगे तो आप बैगन की इसी तरह से सब्ज़ी बना करके खाएँगे, बहुत ही टेस्टी ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो जाती है। कलौंजी वगैरह तो आपने बनाया होगा, एक बार इस सब्ज़ी को भी बना करके देखिए, यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो आप बैगन का छिलके को हटा करके भी अच्छे से बना सकते हैं, तब आपको खाते समय बैगन के छिलके हटाने नहीं पड़ेंगे। इस तरह से हमने बैगन को पकने के लिए रख दिया है और हम चॉपर में ये दो प्याज मैंने लिया है, इसको मीडियम साइज़ के, इसको इस तरह से काट करके डाल दिया है और इसको बारीक कर लेंगे। लहसुन भी मैंने आठ दस कर लिया और एक इंच अदरक का टुकड़ा भी डाल दे रहे हैं। मिर्च खाते हो तो आप मिर्च अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, मैंने छोटी सी डाली है। इस तरह से हम इसको चॉप कर लेंगे। आप मिक्सर से भी बना सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा सा हम चॉपर में बारीक बारीक हो जाएगी प्याज तो उसका टेस्ट अलग ही हो जाता है। तो इस तरह से हम सारे प्याज को, लहसुन को, अदरक मिर्च को बारीक कर लिए हैं। फिर हमारे बैगन भी पक गए हैं, हम सारे बैगन को निकाल लेंगे और इस तरह से हम सारे बैगन निकाल लेंगे। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो मैंने उसी तेल में एक चम्मच जीरा डाल दिया है और एक तेज पत्ता डाल दिया है और फिर उसके बाद मैंने छोटा टुकड़ा दालचीनी का और तीन चार मैंने काली मिर्च डाल दिया है, दो लौंग डाल दिया है और उसके बाद हम इसको तड़कने देंगे। जब मसाले तड़क जाएँगे तब हम इसमें वही प्याज जो मैंने बारीक किया था ना, उसको डालेंगे प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्च को और फिर इसको कलर चेंज होने तक पकाएँगे। तो हम अच्छे से प्याज को ब्राउन होने तक पका लेते हैं, कलर चेंज होने तक। फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। तो हम इस तरह से पकाएँगे इसको। जब ये पक जाएगा तब हम इसमें मसाले कुछ अपना जो डेली वाले मसाले होते हैं ना, बस वही डालेंगे। थोड़ा सा हल्दी और एक चम्मच मैंने धनिया डाल दिया है और उसके बाद हमने जीरा पाउडर भी डाल दिया है, थोड़ा सा लाल मिर्च मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा मसालों के लिए पानी डाल दिया है जिससे मसाले जले ना। आप चाहें तो मसाले के घोल को बना कर के भी डाल सकते हैं पानी में। फिर मैंने थोड़े से कसूरी मेथी भी डाली है और मसाले को अच्छे से भूनना है जब तक कि इसमें से तेल ना अलग हो जाए। इस तरह से हम मसाला को जब अच्छे से भूनेंगे तब सब्ज़ी का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। और फिर हम तब तक टमाटर को चॉप कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने दो टमाटर को बारीक कर लिया है इस तरह से चॉपर में। आप चाहे तो मिक्सर में प्यूरी भी बनाकर डाल सकते हैं, लेकिन इसको इस तरह से मैंने डाल दिया है चॉपर से ही। और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल दिए हैं। बैगन में भी नमक है, इसलिए नमक अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा, बहुत ज़्यादा नहीं डालिएगा, सब्ज़ी के अनुसार ही नमक डालिएगा। तो फिर उसके बाद हम इसमें एक चम्मच बेसन भी डाल दिए हैं और सभी चीज़ों को अच्छे से पका लेंगे जब तक कि ये बढ़िया से पक ना जाए और इसमें से खुशबू ना आने लगे मसाले में से। सब मसाले देखिए तेल छोड़ने लगते हैं और इस तरह से कढ़ाई को भी छोड़ने लगते हैं। आप चलाते रहिएगा, जलने ना पाए। मीडियम आंच में भूनने के बाद फिर हम इसमें पानी जितना आपको रखना है उतना ग्रेवी उसके हिसाब से पानी डालिए और फिर बैगन को डाल करके ढक करके पका लीजिए। फिर इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे। आधा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया है और फिर उसके बाद ढक करके पका लेंगे और ऊपर से हरी धनिया डाल देंगे। इस तरह से सब्ज़ी बन करके बहुत ही टेस्टी तैयार हो जाती है। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। और फिर इस तरह से हमारी सारी सब्ज़ी बन गई। मैंने सूखी धनिया डाल दी है, आप हरी धनिया डाल सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।